नमस्का दोस्तों हमारे बी एस शर्मा वाद्ध्वा चनल में आज सभी दोस्तों का स्वागट है दोस्तों आज की वीडियो में हम कोक बंदन खुलने का किशी की कोक बंदी हुई हूँ किशी के द्वारा तंत्र विद्या के द्वारा तोने तोटके के द्वारा किशिया उपरी हवा दोश के कारण कोक वन्दन हो रखाए यह कुंडली में किसी पापी ग्रे की दिष्ठी के कारण पंचम बाप पर पापी ग्रे की दिष्ठी पड़ी विए उस कारण से रुकावट आ रही है तो उस सभी को दूर करने वाला और सभी मनोकामनाव को पूरी करने वाला पुत्त प्राप्टी की इच्छा को बिसेश पर सो चुके ही संतान प्राप्ती में रुकावट आ रही है तो रुकावट भी दूर होगी दोस्तों इस उपाई में आपको केबल अपने मन में सिर्दा विश्वास की जिरूर्ट है कोई जारा सामिग्री की बिजोत नहीं है केबल सिर्दा विश्वास के द्वारा इस दोस्तों आप जानते हैं कि हमारे हिंदू धरम में पीपल के ब्रक्ष में साख्यात परम ब्रह्म का वास होता है ये माना गया है बेड में प्राणों में गरंटों में सभी में पीपल की मेमा बिशेष बताई गई है कोई भी पर्वो हर परपर अमा वस्ष्या पर कातिक के म नहींने में शुनादों में सभीपल पित्रों को पूजा करने के लिए पीपल के सब्सक्राइब के हम clip काते हैं तो फांकि तो आपको जो है किए कराएं दूर करने के लिए कोक बंदन खोलने के लिए पुत्त प्राप्ति के लिए मनोवाच्ची संतन प्राप्ति के लिए एक छोता सा उपाय पीपल के पेड़ के नीचे करना हैं इस उपाय को केवल सनिवार के सनिवार करना हैं और गुप्त तरीके से करना हैं बिना किसी को बताए इस उपाय को आप जरूर करें दोश्तों इसमें करना यह है कि सनिवार के दिन आप इश्नान करके सुद्धो करके साइकाल के समय पर यह उपाय साइकाल का है क्यों साइकाल का समय जो होता प्रिदोस काल होता है जो सूर अइस्त हो जाते हैं सूर अइस्त होने के बाद में इस उपाय को करना है इस उपाय को अब किसी भी सनिवार से शुरू कर सकते हैं और सनिवार के सनिवार करें साथ सनिवार का उपाय है किसी किसी पर भगवार सिरी हरी नारायन की कृपा से जो है तुरे देवों की कृपा से बीच में साथ सनिवार के बीच में ही गर्वधारण और जाता है सार्थ सनीवार में तो कोक बंदन अमस्थ खुल जाता है पुत्र की बात्री जरूर होती दोस्तों comma पीपल की आंदर ही वास है और इसलिए प्रिदोष काल में नहीं इस उपाय को करना चाहिए प्रिदोष काल में जो भी पूजा काते हैं सभी प्रिकार की समझ्षों का अंत का देती हैं और मनोवांचित फल को प्रिदान काती हैं आपको जो है साहे काल के समय कुछ सामगरी लेकर के पीपल के पास जाना है पीपल का ब्रिक्ष ऐसा होना चाहिए और पुराना ब्रिक्षो जो कई वरसों से आप देखते हैं बड़े बजर्गों की सामने का है पुराना ब्रिक्षो तो जादा अच्छा है नहीं तो मंदर में भी जाकी पीपल के नीचे कर सकते हैं पर ध्यान रखें इस उपाय को किसी को बताएं नहीं और कोई इसमें ठोकें भी नहीं आपको जो सहेकाल के समय सूरत च्छिपने के बाद में एक लाल पैन लेना है एक लाल कप्ड़ा लेना है आप एक मीटर कप्ड़ा ले के आangen बें उसके छोकड़े साथ तौकड़े कर ले साथ तुकड़े करके साथ सनीवार के लिए रख ले आप जो एक तुकड़ा लेने उसमें से साथ में आपको एक कलावा लेना है कलावा मोली जो कहते हैं पूजा की दुकार से मिल जाता है और एक आटे का दीपक बनाना है उस दीपक में चार बत्ती लगा देनी है चातरफ मुक करके बना करके आठेक दीपक चो मुखी दीपक बना के और उस दीपक में अगर गाय का घी ले जाए जाए तो जार अच्छा है गाय का घी मिली जाता है पूजा की दुकान से भी गाय के घी मिल जाते है गाय का घी ले करके जाए पीपल के नीचे जाकर के सब प्रथम पहुँचते ही पीपल को परिणाम करना है पीपल को परिणाम करके फिर उसके बाद में पीपल की एक डंडी जिस पर पत्ता साफ सुद्राओ कटा पता पत्ता नहीं हो और ना ही सूखा पत्ता हो आप पीपल से पत्ता तोड़ना नहीं है केबल एक पत्ते पर आपको अपनी मनो कामना लिखनी है लाल पैन से जो लाल पैन लेके गए हैं उससे मनो कामना लिखनी है और पत्ते को पहले आप जल से ढोलें तो जादा अच्छा है जल से ढोलेना चाह the people की दंदी को आपको सादवार मोली लपेटनी है ंए साथ वार मोली लपेतने के बाद में जिस दंदी पर पत्ता लगा हुआ है वह उसदंडी को लपेटना है साथ वार कलाबा लपेत दे कलाबा गांठ वानने उसके बाद में उसी मोली को साथ वार अपने हाथ में लपेत ना है इसली जो अपने बाए हाथ में पुरुष डायने हाथ में लपेत है लपेत करके उसके बाद में आप मंत्र बोलना है ओम हरीम वत स्वाहा ओम हरीम वत स्व इस मंत्र को साथ वार उस पत्ते को पकड़ के बोलना है और अपनी मनो कामना जो है पीपल के नीचे बोलते हुआ दीपक जला देना है दीपक को जला करके अपनी मनो कामना बोल करके उसके बाद में एक चुटके मित्ती पीपल के नीचे की ले करके उस कपड़े में बांद ल समय किसी से बात ने करनी हैं यह उपाय करके अपने घर में आकर के रात पैद हो करके घर के अंदर चले जाए और इस जो पोटली बना के लाएं मित्ती की ठोड़ी से एक चुटकी मित्ती लेक्या है उसे अपने पास में रख ले जब अगला सनीवार आए तो इस पोटली को च चड़ा दें और दूसे पत्ते पेचा उसी दंडी पर लगा हुआ हो फिर अपनी मनों कामना लिखनी है और उसको फिर मोली लपेटनी है इस तरह से आपको साथ सनीवार करना है दोस्तों साथ सनीवार इस उपाय को करते हैं तो आप ज्यान रखना कि निश्यत रूप से साथ साथ आपको चाहिए जैसे आप आपने साथ सनीवार कर लिए बीच में आपका घर में धारन हो गया तो उसके बार में यह नहीं कि आप उपाय को रोख दें उपाय को रोखना नहीं है उपाय को चलते ही रहने देना है पूरे साथ करना है और जब साथ सनीवार हो जाए उसके बार में आप कोई भी प्रसाद ले जाकर के पीपल को अर्पिट कर सकते हैं वैसे सनिवार के दिन छोले का प्रसाद चराए या जो मीति खील होती है बुने उचने होते हैं उसका प्रसाद भी चरा करके बच्चों में बात सकते हैं ये आप लास्ट के साथ सनिवार होके उसके बार में आठवे सनिवार को प्रसाथ चरा के आ जाए, दोस्तों याच्यू कुपाए, इस उपाए को करने से निश्यत रूप से हजारों दंपत्तियों को पुत्र संतान की प्राप्ट उए मनुवांचिस संतान की प्राप्ट उए और कोक बंदन खुल गए हैं दोस्तों और आपको हमाई वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें हमाई चैनल को सब्सक्राइब ने किया है सब्सक्राइब जुरू करें आगे की वीडियो मौत जानकारी के साथ मिलते हैं आप सभी को जैसरी किसना